दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live। दोस्तों आज हो चुका है 2 November 2021, तो आज की Bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर इस चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की पूरे Bihar ki Top news. दोस्तों आज सबसे पहले बात करते हैं कि दीपावली के महज दो दिन ही बचे हैं, जहां ऐसे में दूर दराज नौकरी करने वाले लोग अपने घर पहुंचने के लिए उत्सुक है, जहां पर कई बार सीट ना मिलने के चक्कर में वे अपने घर देर से पहुंच पाते हैं। इन्हीं सब बातों के ध्यान में रखते हुए इंडियन रेलवे ने दीपावली स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है, जिसके बाद लाखों यात्रियों को अपने घर समय से पहुंचने की सुविधा मिलेगी। खासकर Bihar के लोगों के लिए रेलवे ने कई स्पेशल ट्रेनें चलाई है, जिसके बाद यात्रियों को काफी फायदा मिलने वाला है। दिल्ली से अपने घरों को पहुंचने वाले लोगों को आनंद विहार पटना के बीच गति शक्ति स्पेशल सुपरफास्ट सहित कई ट्रेनें चलाने का फैसला किया गया है। दोस्तों देश में भ्रष्ट पुलिस अफसरों की कमी नहीं है। जी हां, सरकारी वेतन मिलने के बावजूद भी कुछ पुलिस अफसर दलाली करने से पीछे नहीं हटते। जी हां, और महज कुछ ही वर्षों में अपने नाम का एक बड़ा साम्राज्य खड़ा कर लेते हैं। जी हां, कुछ ऐसी भ्रष्ट पुलिस अफसरों का सफाया इन दिनों Bihar में चल रहा है। जी हां, आपको बता दें कि Bihar पुलिस के आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ईओयू की टीम ने इन दिनों सरकारी पद पर बैठे भ्रष्ट और धन कुबेर अफसरों के खिलाफ लगातार ताबड़तोड़ मुहिम चला रहे हैं, जिसमें से कई भ्रष्ट अफसरों की गिरफ्तारी भी हो चुकी है और कई की जारी है। जहां इसी कड़ी में सर्च ऑपरेशन के दौरान एक ऐसा भ्रष्ट थाना प्रभारी मिला जिसके पास करोड़ों की संपत्ति है। जी हां, आपको बता दें कि राजधानी पटना के जक्कनपुर के थानेदार कमलेश शर्मा पर आर्थिक अपराध इकाई की टीम इनके चार ठिकानों पर छापेमारी की। जहां इस दौरान उनके द्वारा अर्जित की गई अकुल संपत्ति का भी पता चला। आपको बता दें कि जांच के दौरान ये थाना प्रभारी करोड़पति निकला है। जहां आरा गार्डन के श्रेया अपार्टमेंट में स्थित आवास और दफ्तर में छापेमारी के दौरान दो करोड़ तीन लाख से अधिक की चल और अचल संपत्ति की जानकारी मिली है। इसके साथ ही कई बैंक के खातों की भी जानकारी मिली है। जहां इन बैंक खातों में बिरानवे लाख अस्सी हजार से अधिक नगद रुपए जमा है। 1940 बैच के दारोगा कमलेश शर्मा फिलहाल जक्कनपुर थाने में प्रभारी के पद पर हैं। आपको बता दें कि थाना प्रभारी कमलेश शर्मा की पत्नी रसीम शर्मा के नाम पर दो फ्लैट की जानकारी मिली है। जहां ईओयू के मुताबिक शर्मा एवं उनकी पत्नी के बैंक खाते में बड़ी मात्रा में नगद रकम लगातार जमा कराई गई है। इनकी कुल अनुमानित आय करीब एक करोड़ अठासी लाख इकचालीस हजार दो सौ पंद्रह रुपये पाई गई है। इतना ही नहीं, तलाशी में फिक्स डिपॉजिट के कागजात, करीब ग्यारह बैंक खातों से संबंधित कागजात, पोस्ट ऑफिस में निवेश से संबंधित कागजात भी बरामद किया गया है।
दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा है कि कैंसर की रोकथाम और जागरूकता के लिए स्वास्थ्य विभाग हमेशा तत्पर काम कर रहा है। इस गंभीर बीमारी के प्रति जन जागरूकता से लेकर शुरुआती लक्षण की जानकारी हासिल करने के लिए प्रोग्राम चलाई जा रही है। जहां साथ ही Bihar में कैंसर के मरीजों को फ्री में इलाज की सुविधा भी दी जा रही है। ये प्रोग्राम Bihar में सोलह जिलों में कराया जा रहा है, जिसमें से सिवान, मुजफ्फरपुर, मधुबनी, वैशाली, सुपौल, दरभंगा, समस्तीपुर, बक्सर, भोजपुर, पटना, नालंदा, बेगूसराय, भागलपुर, जहानाबाद, औरंगाबाद और गया में चल रहा है। जहां मंगल पांडे ने कहा है कि अप्रैल 2021 से लेकर अब तक Bihar में बारह सौ इक्यावन कैंप आयोजित करके कैंसर की शुरुआत लक्षण को पकड़ने की कोशिश की गई। इसके अलावा कैंसर की रोकथाम के लिए अवेयरनेस टॉक के एक सौ नौ कार्यक्रम आयोजित किए गए। दोस्तों, असम, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और Bihar बाढ़, सुखाड़, चक्रवाती जैसे प्राकृतिक आपदाओं के लिहाज से सबसे ज्यादा जोखिम वाले राज्य हैं। यह जानकारी जलवायु सुविधता सूचकांक से सामने आई है। यह सी ई डब्ल्यू की तरफ से जारी इस इंडेक्स के मुताबिक देश के 27 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जोखिम की चपेट में है। जी हाँ, 80 प्रतिशत से अधिक भारतीय जोखिम वाले जिलों में रहते हैं। अध्ययन में कहा गया है कि भारत के 640 जिलों में से चार सौ तिरसठ जिले अत्यधिक बाढ़, सूखे और चक्रवात के जोखिम के दायरे में हैं। इनमें 45 प्रतिशत से अधिक जिले अस्थिर परिदृश्य और बुनियादी ढांचे में बदलाव का सामना कर चुके हैं। दोस्तों, दीपावली से पहले एलपीजी पर महंगाई का बम फूटा है। जो एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम में दो सौ पैंसठ रुपए की आज भारी बढ़ोतरी की गई है। राहत की बात यह है कि ये बढ़ोतरी कमर्शियल सिलेंडर में की गई है। घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। जहां इस बढ़ोतरी के बाद अब दिल्ली में कमर्शियल सिलेंडर दो हजार रुपए के पार पहुंच गया है। इससे पहले यह सत्रह सौ तैंतीस रुपए का था। अगर घरेलू एलपीजी सिलेंडर की बात करें तो आज इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। जहां दिल्ली में चौदह किलोग्राम वाला बिना सब्सिडी वाला गैस सिलेंडर आठ सौ निन्यानवे रुपये और Bihar में एक हजार रुपये प्रति सिलेंडर बिक रहा है। जी आपको बता दें कि सोलह अक्टूबर को इसके दाम में बढ़ोतरी की गई थी। जी वही एक अक्टूबर को केवल उन्नीस किलोग्राम वाले कमर्शियल सिलेंडर के दाम बढ़ाए गए थे। दोस्तों, दिवाली और छठ की तैयारी को लेकर प्रशासनिक अमला पूरी तरीके से अलर्ट मोड में आ गया है। जब पर्व को देखते हुए राज्य में यानी कि Bihar में पुलिस अधिकारियों और जवानों की छुट्टी पर रोक लगा दी गई है। जब पर्व के दौरान विधि व्यवस्था और सांप्रदायिक सौहार्द बनाए रखने के लिए बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स की जरूरत को देखते हुए मुख्यालय ने यह कदम उठाया है। दोस्तों, Bihar के प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए बड़ी खबर सामने आ रही है। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक Bihar के सभी प्राइवेट स्कूल दीपावली छठ पर करीब करीब 10 दिन बंद रहेंगे। जी हां, इसको लेकर पटना के कई स्कूलों में नोटिस जारी कर दिया गया है। खबर के मुताबिक Bihar के ज्यादातर प्राइवेट स्कूल 3 नवंबर से छुट्टी घोषित कर दी गई है, जो लगभग 12 नवंबर तक रहेगी। आपको बता दें कि कोरोना महामारी के बाद Bihar के सभी प्राइवेट स्कूल ऑफलाइन के द्वारा पढ़ाई को शुरू कर दिए गए हैं। जी हां, ऐसे में दीपावली, भाई दूज और छठ पूजा को लेकर स्कूलों में करीब 10 दिनों की छुट्टी होने जा रही है। हालांकि छुट्टी खत्म होने के बाद स्कूलों में फिर से ऑफलाइन के द्वारा पढ़ाई शुरू कर दी जाएगी। इसको लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है।
दोस्तों, पेंशनर के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने बड़ी राहत का ऐलान किया है। जहां वृद्धों को अपनी पेंशन जारी करने के लिए जीवित रहने का प्रमाण पत्र देना होता है। जहां कई बार ऐसा होने की वजह से बुजुर्ग पेंशनधारी ये काम नहीं कर पाते हैं। जहां पेंशनधारी को हर साल केवाईसी अपडेट करना होता है। पेंशनधारियों को नवंबर माह में खुद के जीवित रहने का प्रमाण पत्र देना होता है। जी हाँ, इसको लेकर एसबीआई ने बड़ा अपडेट दिया है। एसबीआई ने कहा है कि अब बुजुर्गों को जीवित प्रमाण पत्र देने के लिए बैंक शाखा आने की कोई जरूरत नहीं है। अब घर बैठे हुए वीडियो कॉल के माध्यम से अपना जीवित प्रमाण पत्र दे सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar में जमीन का सर्वे का काम चल रहा है, लेकिन आपको बता दें कि Bihar में जमीन का स्वरूप बदलना आसान काम नहीं है। जी हाँ, इसके लिए सरकारी स्तर पर तो तगड़ा शुल्क लगता ही है, बाकी फिर बाबू के टेबल पर भी मोटा चराव चराना पड़ता है। आप समझ गए होंगे कि हम क्या बोल रहे हैं। इसमें चूकने पर कई बार भूस्वामी को बड़ा नुकसान भी हो जाता है, लेकिन अब सरकार इस पूरी प्रक्रिया को पहले से अधिक आसान और किफ़ायती बनाने की कोशिश में जुट गई है। जी हाँ, राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने जमीन के सपरिवर्तन शुल्क में कमी का ऐलान किया है। यह ऐलान Bihar में भूमि सुधार की तेज होती गति का ही हिस्सा है। सरकार ने हाल के दिनों में जमीन के दस्तावेजों के रख रखाव से जुड़े कई बदलाव किए हैं। दोस्तों, Bihar सरकार ने कार्य में लापरवाही बरतने तथा गड़बड़ी करने के आरोप को लेकर 26 बीडीओ पर कार्रवाई की है। जहां इसको लेकर ग्रामीण विकास विभाग की ओर से एक्शन लिया गया है, साथ ही साथ दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि Bihar सरकार के संबंधित विभाग ने नालंदा, आरा, भागलपुर, गया, औरंगाबाद समेत कई जिलों के बीडीओ पर एक्शन लिया है। मिली जानकारी के अनुसार सरकार ने किन्हीं को चेतावनी तो किन्हीं को वेतन वृद्धि रोक दी है। जहां इस महीने राजस्व विभाग के लगभग दर्जन भर क्षेत्रीय अधिकारियों के खिलाफ भी कार्रवाई की गई है। राजस्व विभाग ने कई अंचलों के सीईओ को निलंबित कर दिया है। विभाग के मंत्री श्रवण कुमार ने बताया कि योजनाओं के काम में शिथिलता बर्दाश्त नहीं होगी। विभाग सभी प्रखंडों में काम करने वाले बीडीओ पर नजर रख रही है। अगर कोई कार्य में गड़बड़ी करता है तो फिर इस पर तुरंत एक्शन लिया जाएगा। फिलहाल सरकार ने नालंदा, आरा, भागलपुर, गया, औरंगाबाद, सीतामढ़ी, मधुबनी, Arwal, जमुई और शेखपुरा सहित कई जिलों के बीडीओ पर एक्शन लिया है। साथ ही साथ कई बीडीओ को चेतावनी भी दी गई है ताकि वे काम को ठीक से कर सके। दोस्तों, मुजफ्फरपुर के सरैया में जहरीली शराब की जद में आए छह लोगों की जान जाने के बाद पुलिस प्रशासन महकमे में हड़कंप मच गया है। इस घटना के बाद पुलिस और प्रशासन के अधिकारी अपनी अपनी कुर्सी बचाने में लगे हुए हैं। जहां दूसरी ओर शराब की बिक्री और बनाने पर रोक लगाने के लिए जिस विभाग पर विशेष जिम्मेवारी दी गई है, उस विभाग के अधिकारी मौन धारण करके बैठे हैं। जहां आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर जिले में जहरीली शराब की जद से ये पहली घटना नहीं है। इसके पहले भी जहरीली शराब की जद में कटरा और मनियारी में कई लोगों की जान जा चुकी है। इसके बावजूद भी पुलिस और प्रशासन की तरफ से अब तक धंधेबाजों पर नकेल नहीं कसा जा सका है। अब तो धड़ल्ले से हर दिन शराब की खेप मुजफ्फरपुर जिले में पहुंच रही है। जहां शहर से लेकर ग्रामीण इलाकों में मिलावटी शराब का धंधा पनपते जा रहा है। जहां कई इलाकों में मिलावटी शराब का धंधा जोरों पर चल रहा है। मगर इन सभी के बीच सवाल उठता है कि जब उत्पाद और पुलिस विभाग की तरफ से हर दिन कार्रवाई का दावा किया जाता है, तब फिर सरैया में जहरीली शराब कहां से पहुंची है? क्या थाने स्तर से लेकर उत्पाद विभाग के अधिकारियों के पास सूचना तंत्र की कमी हो गई है? अगर सूचना तंत्र की कमी नहीं है तो फिर मिलावटी शराब बनाकर कैसे बाजार में बिक रहा है? अगर उत्पाद और पुलिस विभाग मिलावटी शराब की बिक्री रोकने में पूरी तरीके से विफल साबित हो रही है तो नतीजा अप्रिय घटना से लोगों की जान जाने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, आरजेडी पार्टी के प्रमुख लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव अब नई company L R rice and multi grains बनाई हैं। पहले से वे एल आर अगरबत्ती बनवा रहे हैं। जहां उन्होंने शुक्रवार को ट्वीट करके इसकी जानकारी शेयर की है। जहां तेज प्रताप यादव की कंपनी का नाम L R rice and multi grains private limited है। तेज प्रताप यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि अपना उपजाओ, अपना खाओ, अपना कमाओ, जय Bihar. दीपावली के पहले चावल, आटा, सत्तू, मैदा और बेसन पांच प्रोडक्ट लॉन्च किए जाएंगे। जहां इसके बाद ग्रॉसरी के अन्य प्रोडक्ट भी बाजार में लाए जाएंगे। इसका शोरूम अनीशाबाद के तेज प्रताप नगर में बनाया गया है। दोस्तों, Bihar में अलग अलग जिलों में लगातार जहरीली शराब से मौत की घटनाएं हो रही है। ताज़ा मामला मुजफ्फरपुर का है, जहां कुछ दिन पहले तीन लोगों की जहरीली शराब सेवन के कारण मौत हो गई। अब इन मौतों को लेकर मुजफ्फरपुर के सांसद अजय निषाद ने बड़ी बात कह दी है। जहां सांसद अजय निषाद ने कहा है कि यहां लगातार जहरीली शराब से होने वाली मौत के कारण देश के दूसरे राज्यों में Bihar की छवि को बहुत नुकसान पहुंचा है। उन्होंने कहा है कि एक साथ पाँच सात लोग मारे जाते हैं, जिसके कारण कई बार सरकार को भी जवाब देना मुश्किल हो जाता है। मुजफ्फरपुर सांसद ने इस दौरान कहा है कि लगातार ऐसी घटनाओं के कारण सरकार में शामिल दूसरी पार्टियों को बार बार असहजता का सामना करना पड़ता है। ऐसे मामले सामने आने के बाद उन्हें लोगों का सामना करना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, अगर आप Bihar के किसान हैं तो आपके लिए बड़ी खबर सामने आई है। खबर यह है कि खेतों में धान का पराली जलाने पर अब इस साल व्यवस्था को और भी सख्त कर दिया गया है। धान का अवशेष यानी कि पराली जलाने पर जिले के 123 किसानों का निबंधन रद्द कर दिया गया है। वहीं इस साल हार्वेस्टर से धान की फसल की कटनी करनी है तो इसके लिए कृषि विभाग में आवेदन देना होगा। इस आवेदन पर अंतिम अनुमति डीएम देंगे। हार्वेस्टर वाले को पराली प्रबंधन करना होगा और खेत में धान का अवशेष नहीं छोड़ने का शपथ पत्र देना होगा। हार्वेस्टर रखने वालों को धान का अवशेष प्रबंधन के लिए हैप्पी सीडर मशीन भी रखना होगा। जब पिछले साल खेतों में धान का अवशेष जलाने के मामले में 123 किसानों को चिन्हित करके उनका निबंधन तीन साल के लिए रद्द कर दिया गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar में घर मकान बनाने वाले लोगों के लिए बड़ी खबर सामने आ रही है। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक Bihar में बालू की किल्लत पहले से ही चल रही है, जिसके कारण कई जिलों में बालू के दाम बढ़ गए हैं। जी हां, वहीं अब ईंट के दामों में भी वृद्धि होने वाली है। खबर के अनुसार Bihar में डीजल की कीमत एक सौ रुपये प्रति लीटर हो गई है।
जबकि कोयले की कीमत में बेहताशा वृद्धि हो रही है, जिसके कारण ईंट की कीमत करीब तीन सौ रुपये प्रति हजार बढ़ गई है। जहां इसकी कीमत में और भी वृद्धि होने की संभावना बनी हुई है। जहां आपको बता दें कि Bihar में पहले कोयले का भाव आठ हजार प्रति टन था, लेकिन अब कोयले का भाव चौदह हजार रुपये प्रति टन हो गया है, जहां जिससे ईंट के दाम भी तीन सौ रुपये प्रति हजार की दर से महंगी हो गई है। जहां इसका सीधा सा असर घर मकान बनाने वाले लोगों पर पड़ रहा है। जहां Bihar ईंट निर्माता संघ के अध्यक्ष मुरारी कुमार मन्नू ने कहा है कि डीजल की कीमतों में लगातार हो रही वृद्धि का असर भी ईंट उद्योग पर पड़ रहा है, क्योंकि ईंट उद्योग में कई स्तर पर डीजल का उपयोग होता है, जहां इसमें ईंट के दाम बढ़ रहे हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि Bihar की राजधानी पटना में नर्सिंग ऑफिसर के 200 पदों पर वैकेंसी निकली है। यह वैकेंसी अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स के द्वारा निकाली गई है। जो लोग यहां नौकरी करना चाहते हैं वे प्रकाशित नोटिफिकेशन को पढ़ें और आवेदन करें। आपको बता दें कि अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स में नॉन फैकल्टी ग्रुप बी और ग्रुप सी के पदों पर वैकेंसी निकली है। इसमें 200 पद नर्सिंग ऑफिसर के हैं। इच्छुक उम्मीदवार अपनी योग्यता के अनुसार आवेदन की प्रक्रिया को पूरा करें। अगर हम योग्यता के बारे में बात करें तो नर्सिंग ऑफिसर बनने के लिए आपको योग्यता किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए। जी अधिक जानकारी के लिए आप नोटिस को पढ़ें। इसमें आवेदन शुल्क के बारे में बात करें तो सामान्य और ओबीसी वर्ग के लिए आवेदन शुल्क पंद्रह सौ रुपये है, जबकि एससी एसटी आर्थिक कमजोर वर्ग और महिला उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क बारह सौ रुपये है। दोस्तों अब बात करते हैं कि इस वक्त एक बड़ी खबर Bihar की राजधानी पटना से सामने आ रही है। गंगा नदी में नहाने गए चार छात्र नदी में डूब गए। जहां काफी मशक्कत के बाद तीन छात्रों को जिंदा नदी से बाहर निकाला गया, लेकिन एक को बचा नहीं जा सका। जहां इस घटना के बाद इस इलाके में हड़कंप मच गया है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। घटना पीर बहोर थाना क्षेत्र के कृष्ण घाट की है। बताया जाता है कि गंगा नदी में नहाने के दौरान चार छात्र डूब गए। स्थानीय लोगों को जब इसकी जानकारी मिली तो फिर तुरंत एसडीआरएफ और गोताखोरों को सूचना दी गई। जहां काफी मशक्कत के बाद तीन छात्रों को जिंदा नदी से बाहर निकाला गया, जहां लेकिन एक छात्र की जान चली गई। जहां मामले की सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृत छात्र के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। दोस्तों अब बात करते हैं कि मुजफ्फरपुर जिले में धनतेरस को लेकर बाजार सज धज कर तैयार हैं, जहां 300 करोड़ से अधिक का व्यापार होने का अनुमान व्यवसायियों को है। धनतेरस में सबसे अधिक सोने चांदी के सिक्कों की बिक्री होती है, जहां उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक आइटम, फर्नीचर, बर्तन, झाड़ू आदि घरेलू सामान की लोग खरीदारी कर रहे हैं। लक्ष्मी गणेश की मूर्ति को सभी खरीदते हैं। दोस्तों मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जनता दरबार में गिरे पुलिस, सामान्य प्रशासन की जमीन और अन्य विभाग से जुड़ी शिकायतों की सुनवाई हुई। यह सबसे अधिक मामला जमीन और अंचल अधिकारी से जुड़ा हुआ था।
अंचल अधिकारियों की लगातार शिकायत के बाद सीएम नीतीश कुमार परेशान हो उठे। इसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री को तलब कर दिया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तल्ख लहजे में कहा है कि आपके यहाँ से बहुत मामला है, जरा सुन लीजिए या सुना कीजिए। अंचल अधिकारियों के आतंक से सीएम नीतीश कुमार परेशान दिखे, जब दर्जनों ऐसे केस सामने आए जिसमें अंचल अधिकारी की वजह से सरकार की प्रतिष्ठा गिर रही थी। इसके बाद कल नीतीश कुमार ने तल्ख तेवर अपना लिया, जहां उन्होंने विभाग के मंत्री रामसूरत राय की अपरोक्ष रूप से क्लास लगा दी, जहां उन्होंने कहा कि जरा आप भी सुना कीजिए, आपके यहाँ बहुत केस आ रहा है, जरा गौर से सुना कीजिए। सीएम नीतीश कुमार के तेवर देखकर राजस्व मंत्री रामसूरत राय भागे भागे मुख्यमंत्री के पास पहुंचे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि जरा सुना कीजिए। इस पर मंत्री महोदय ने हाथ जोड़कर कहा कि जी जी सुन रहे हैं। या फिर मंत्री जी अपनी सीट पर चले गए। दरअसल मामला यह है कि गया से आए एक शख्स ने सीएम नीतीश कुमार से कहा है कि हमारी जमीन को कब्जा कर लिया गया है। जिला अधिकारी ने कब्जा हटाने का आदेश भी दिया, लेकिन डीएम के आदेश को अंचल अधिकारी ने मानने से इनकार कर दिया। यह सुनकर सीएम नीतीश कुमार भी भौचक्के रह गए। उन्होंने पूछा है कि डीएम के आदेश पर सीईओ ने कार्रवाई क्यों नहीं की, ये सवाल है। फरियादी ने कहा है कि डीएम के आदेश का पत्र लगा है, फिर क्या था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तुरंत मुख्य सचिव को फोन लगाकर कहा है कि आप इस मामले को देखिए, डीएम का आदेश अंचल अधिकारी नहीं मान रहा है, ऐसे में तो कोई कार्रवाई होनी चाहिए उसके खिलाफ। दोस्तों अब बात करते हैं कि भारत से नेपाल जाने वाले लोगों के लिए नेपाल सरकार ने बॉर्डर पर पहचान पत्र यानी कि आइडेंटिटी कार्ड दिखाना अनिवार्य कर दिया है। नेपाल सरकार के गृह मंत्रालय के प्रवक्ता ने बताया है कि यह नियम अभी लागू नहीं किया गया है, लेकिन इसकी तैयारी जोर शोर से की जा रही है। नेपाल सरकार की तरफ से यह कहा गया है कि खुली सीमा का फायदा उठाते हुए थर्ड कंट्री के यानी कि दूसरे देश के लोग आसानी से नेपाल में प्रवेश कर जाते हैं, जिससे नेपाल की आंतरिक सुरक्षा का सवाल के साथ साथ खतरा भी पैदा हो रहा है। जहां नेपाल के सीबीआई टीम द्वारा काठमांडू के एक होटल में अफगानिस्तान के 11 नागरिकों की गिरफ्तारी के बाद नेपाल सरकार के गृह मंत्रालय की एक बैठक हुई, जिसमें आंतरिक सुरक्षा का हवाला देते हुए नेपाल ने यह कदम उठाया है। दोस्तों अब बात करते हैं कि पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी का असर साफ तौर पर Bihar में अब दिखने लगा है। जहां Bihar में भी मौसम ने करवट लेना शुरू कर दिया है। रात का तापमान अब गिरने लगा है। जहां सुबह के समय लोग ठंड महसूस करने लगे हैं। इस साल दीपावली के आसपास ठंड बढ़ने के आसार दिखने लगे हैं। जहां Bihar के तापमान में काफी तेजी से गिरावट देखी जा सकती है। जहां इस दौरान ही हवा की रफ्तार में भी लगातार हो रहे बदलाव को भी महसूस किया जा सकता है, जिसका तापमान पर साफ असर हो रहा है। वहीं जानकारों की माने तो पिछले कुछ दिनों से पहाड़ों पर लगातार बर्फबारी हो रही है, जिसके कारण पश्चिम से आने वाली हवाएं Bihar में प्रवेश कर रही है, जिससे तापमान में भारी गिरावट आई है। जहां वहीं पिछले साल की तुलना में इस साल अधिक ठंड पड़ने की संभावना बनी हुई है। जहां इस साल मानसून की विदाई भी काफी लेट से हुई है, जहां जिससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि ठंड भी अगले साल होली के पर्व तक रहने की संभावना है। यह बढ़ते ठंड के साथ ही गर्म कपड़ों की मांग भी बाजार में होने लगी है, बढ़ रही है।
दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar के सीवान से एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है। जहां Bihar के सीवान में बीते रविवार की रात, आप यकीन नहीं करेंगे जो हम आपको अभी बताने जा रहे हैं। जी हां, Bihar के सीवान में बीते रविवार की रात पान थूकने के बाद विवाद इतना बढ़ गया कि सिड़फिड़े युवक ने एक शख्स को गोली मारकर हत्या कर दी। जहां सीवान में आठ घंटे के अंदर ये दूसरी घटना है। मामला सराय ओपी थाना क्षेत्र के पुरानी किला पोखरा का है। जहां मृतक की पहचान उत्तर प्रदेश के शामली जिला के थाना भवन इलाके के सहगाजीपुरा के रहने वाले नवाब हसन के पुत्र एहसान मलिक के रूप में हुई है। वह पुराने किला पोखरा में एक किराए के मकान में अपने अन्य साथियों के साथ रहता था, फेरी लगाकर कपड़े बेचता था। घटना के संबंध में प्रत्यक्षदर्शी साथी ने बताया है कि रविवार की रात एहसान मलिक अपने कमरे में खाना बना रहा था, जहां उस समय वह पान भी खा रहा था। जहां खिड़की से पान थूकते ही छींटा नीचे खड़े एक युवक को पड़ गया, जहां इसके कारण गुस्से से तमतमाए युवक ऊपर आया और गाली गलौज करते हुए एहसान को गोली मार दी। जहां इससे घटनास्थल पर ही एहसान की मौत हो गई। जहां वहीं गोली की आवाज सुनकर दूसरे कमरे में कपड़ा पैक कर रहे एहसान का साथी उसे बचाने के लिए गया, लेकिन युवक ने उस पर ही हमला कर दिया। जी हाँ, और बाल बाल बच भी गया। दोस्तों, अब बात करते हैं कि किशनगंज में दीपावली और छठ पर्व में खराब क्वालिटी की मिठाई बेचने वालों पर अब प्रशासन सख्ती से निपटेगी। इसके लिए फूड इंस्पेक्टर अररिया के साथ एक टीम गठित किया जा रहा है। टीम दुकानों की जांच करेगी। किशनगंज, अररिया, पूर्णिया में कुछ मिठाई की दुकानों में खराब क्वालिटी का मिठाई परोसा जा रहा है। यही हाल कटिहार का भी है, जिसका सीधा सा नुकसान आपके सेहत पर हो रहा है, लोगों के सेहत पर पड़ रहा है। जैसे कुछ दुकानदार बंगाल के रायगंज, मालदा से खराब क्वालिटी का खोआ लाकर मिठाई बना रहे हैं। वहीं कुछ दुकानदार सीधे सस्ते दाम में खराब मिठाइयाँ मंगाकर बेचने का काम कर रहे हैं। जहाँ ऐसे दुकानदारों को, ऐसे दुकानों को प्रशासन के द्वारा चिन्हित किया जा चुका है। जहां एस डी एम शाहनवाज अहमद नियाजी ने सोमवार को बताया है कि लोगों की सेहत से खिलवाड़ किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दोस्तों, बैंकों के द्वारा समय समय पर कॉल और मैसेज के जरिए आपको सुरक्षा से जुड़ी जानकारियां दी जाती है। जहां वो चाहे फर्जी कॉल के विषय में होगा या फिर केवाईसी के बारे में। जहां इतना ही नहीं, एटीएम पिन और इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड को गोपनीय रखने की सलाह दी जाती है। इसके बावजूद भी लोग ऐसी गलती करते हैं और बाद में रोते हैं कि मेरे पैसे चोरी हो गए। दरअसल कोई भी साइबर क्रिमिनल बिना आपकी मर्जी के बैंक से पैसे उड़ा नहीं सकता है। इसके आपके जाने अनजाने की कई गलतियां होती है। इस बात का खुलासा तब हुआ जब एक करोड़ की चोरी में एक साइबर क्रिमिनल को गिरफ्तार किया गया। जब पटना के पत्रकार नगर थाने की पुलिस ने ऐसे साइबर अपराधियों की गिरोह का खुलासा किया है जो इंटरनेट और व्हाट्सएप पर लोन इनाम जीतने के वैसे अपडेट कराने समेत कई तरह का झांसा देकर लोगों से ठगी करता था। जब पिछले चार साल से पटना समेत Bihar के नवादा, वैशाली, औरंगाबाद, नालंदा समेत कई जिलों में सक्रिय ये गिरोह अब तक एक करोड़ से अधिक की ठगी कर चुका है।
जहां चार साल से ये गिरोह पटना और अन्य जिलों में सक्रिय था। पत्रकार नगर पुलिस ने एक आरोपी को पकड़ा है। जहां आरोपित के पास से कई बैंकों के debit card, PAN card, Aadhaar card, passbook और चेकबुक मिले हैं। पुलिस ने गिरोह के साथी गौतम कुमार को गिरफ्तार किया है, जहां वह मूल रूप से नवादा जिले के मीरचक वारिसलीगंज का रहने वाला है। गिरोह का सरगना संतोष कुमार भी नवादा के मीर बेगा वारिसलीगंज का ही रहने वाला है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि केंद्र श्रम और रोजगार राज्य मंत्री रामेश्वर तेली के सामने शनिवार को Bihar में व्याप्त भ्रष्टाचार की पोल खुल गई, जब एक महिला ने मंत्री के सामने कहा है कि उन्हें ई श्रम कार्ड बनाने के लिए सौ रुपये देने पड़े। दरअसल मामला क्या है हम आपको भी बताने जा रहे हैं। तो मामला यह है कि केंद्रीय श्रम और रोजगार राज्य मंत्री रामेश्वर तेली शनिवार को पटना में स्थित दशरथ मांझी श्रम एवं नियोजन अध्ययन संस्थान में आयोजित ई श्रम कार्ड निबंधन और वितरण समारोह में शिरकत करने पहुंचे थे। जहां यहां केंद्रीय मंत्री के हाथों कुछ लोगों को श्रम कार्ड भी बांटा गया। जहां इस समारोह में केंद्रीय मंत्री के साथ Bihar सरकार के श्रम मंत्री जीवेश मिश्रा भी मौजूद थे। इसी दौरान किरण देवी, जो पटना के महमदपुर की निवासी है, उन्हें श्रम कार्ड देने के लिए मंच पर बुलाया गया। किरण देवी को श्रमिक कार्ड देते हुए रामेश्वर तेली ने उनसे सवाल पूछा है कि उन्हें श्रम कार्ड निःशुल्क में मिला है, फ्री में मिला है ना? जब ये सवाल पूछा गया मंत्री के द्वारा, जवाब में मंच पर ही किरण देवी ने खुलासा कर दिया है कि उन्हें इस कार्ड को बनाने के लिए सौ रुपये देने पड़े। फिर क्या था, केंद्रीय मंत्री ने जब सुना कि महिला को श्रम कार्ड बनाने के लिए सौ रुपये देने पड़े तो वे न केवल चौंक गए बल्कि अपनी नाराजगी भी जताई। जी हां, उन्होंने पूछा है कि पैसे दिए थे, किसको दिए थे। इसके बाद केंद्रीय मंत्री ने आनन फानन में मौके पर मौजूद Bihar सरकार के श्रम मंत्री जीवेश मिश्रा से पूरे मामले की लेकर रिपोर्ट मांगी और निर्देश दिया है कि जिस किसी को भी श्रम कार्ड बनाने के लिए पैसे देने पड़े हैं उन्हें वे राशि तुरंत लौटाया जाए। यह कार्यक्रम के समापन के बाद जब मीडिया ने किरण देवी से पूछा है कि उन्हें श्रम कार्ड बनाने के लिए किसे सौ रुपये दिए गए, तो किरण देवी ने कहा है कि जिन भैया ने कार्ड बनाया उन्हीं को पैसे दिए गए। जुलाई और सितंबर की अलग अलग पैकिंग में सरसों तेल की कीमत पूरे तीस रुपए की बढ़ोतरी दिख रही है। दोनों डब्बों की तस्वीरों को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी एक ट्वीट किया है और कृषि कानूनों से इसे जोड़कर तंज कसा है। सोशल मीडिया पर सरसों तेल की दो बोतलों की तस्वीर एक साथ वायरल हो रही है, जहां एक ही कंपनी की दो अलग अलग पैकिंग में तीस रुपये का अंतर दिख रहा है। जहां जुलाई दो हज़ार इक्कीस में तैयार की गई एक लीटर वाली बोतल में सरसों तेल की कीमत दो सौ पैंतीस रुपये दिख रही है, जबकि ठीक दो महीने बाद जिस बोतल की पैकिंग की गई है उसकी स्टिकर में दो सौ पैंसठ रुपये दिख रहा है। यानी कि दो महीने के अंदर ही सरसों तेल की कीमत में तीस रुपये का उछाल आया है। जी हां, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी इस तस्वीर को शेयर किया है। जी हां, साथ ही उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है कि सरसों के तेल का क्या भाव है, क्या आप इससे खुश हैं? रुकिए, तीन काले कृषि कानूनों के विपरीत प्रभाव अभी दो चार वर्षों बाद और भी अधिक समझ में आएगा। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कुछ महीने पहले बने तीन नए कृषि कानूनों को इस उछाल का कारण बताया है। आपको बता दें कि हाल के दिनों में इस कानून को लेकर विवाद छिड़ा हुआ है। जी हाँ, वहीं सोशल मीडिया पर भी सरसों तेल की बोतलों की तस्वीर तेजी से वायरल हो रही है। जहां लोग त्यौहार के समय इस महंगाई को लेकर सरकार से नाराजगी जता रहे हैं। दीपावली सामने आने पर अब आमजन महंगाई को लेकर बेहाल है। बढ़ी हुई कीमतों को लेकर कई हैशटैग भी चला जा रहे हैं। वहीं केंद्र सरकार पर तंज भी कसाया जा रहा है। दोस्तों अब बात करते हैं कि अब आंगनवाड़ी के बच्चे खेल खेल में पढ़ाई करेंगे। जब बच्चों के लिए दीवार पर ही ए फॉर एप्पल और के फॉर कबूतर लिखा रहेगा। जी हाँ, जिले के दो सौ अड़तीस पंचायतों में इस तरह का भवन तैयार होगा, इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। दोस्तों इस महीने पूरे देश में बैंक सत्रह दिनों तक बंद रहेंगे। नवंबर महीना त्योहारों का महीना होता है। जहां इस महीने मनाए जाने वाले कुछ त्योहारों में दीपावली, भाई दूज, छठ पूजा आदि शामिल है। ऐसे में अगर आपको बैंक से जुड़ा कोई भी काम करना है तो आप उससे पहले ही छुट्टियों की लिस्ट जरूर चेक कर लें। जहां इस महीने किस दिन बैंक बंद रहेंगे इसकी लिस्ट रिजर्व बैंक जारी करता है, जिसे देखकर ही यह तय किया जाता है कि इस महीने में कितने दिन बैंक बंद किया जाएगा। जहाँ वहीं इस कैलेंडर के आधार पर ही आप भी अपनी बैंकिंग कामकाज के लिए प्लान बना सकते हैं। आपको बता दें कि सार्वजनिक छुट्टियों के दिन सभी राज्यों के बैंक बंद रहते हैं, जबकि कुछ छुट्टियां अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग दिन होती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि Bihar की पुलिस या व्यवस्था का क्या कहना। कभी-कभी पुलिस विभाग से ऐसे मामले सामने आ जाते हैं जिसे लोग सुनकर दंग हो जाते हैं। ताज़ा मामला भी ऐसा ही है जहां एक फर्जी युवक दारोगा बनकर चौकी में ड्यूटी करता रहा और उसके बड़े अधिकारियों की इसकी भनक तक नहीं लगी। जहां खुद को दारोगा बताकर ये शख्स एक दो दिन नहीं बल्कि पूरे एक महीने तक नौ थाने में नौकरी करता रहा, जहां लेकिन किसी को भी इसकी भनक तक नहीं लगी। खुद को दो हज़ार उन्नीस बैच का दारोगा बताने के बाद पुलिस की वर्दी पहनकर विक्रम कुमार नाम का ये युवक थाने में काम करने के साथ ही पुलिस की गश्ती, बैंकों में सीसीटीवी चेकिंग और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ अनुसंधान में भी जाता रहा, लेकिन किसी को उसकी असलियत का पता नहीं लगा। यह मामला Bihar के खगड़िया जिले से जुड़ा हुआ है। दोस्तों Bihar में दो सीटों कुशेश्वर स्थान और तारापुर में उपचुनाव को लेकर जारी सियासी गहमागहमी मतदान के साथ थोड़ी थम गई है, लेकिन दोनों सीटों पर अपनी जीत दर्ज करने के लिए एनडीए और आरजेडी समेत अन्य पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी। अब मंगलवार को काउंटिंग के बाद ये पता चलेगा कि आखिर जनता ने किस दल पर अपना भरोसा जताया है। लेकिन इन सब के बीच नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला है। जी नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने Bihar सरकार पर आरोप लगाते हुए ट्विटर पर लिखा है कि नीतीश सरकार में अब तक छिहत्तर घोटाले हो चुके हैं।
दोस्तों, अब बात करते हैं कि धान की फसल कटने के साथ ही Bihar में बायो डिकम्पोज का उपयोग शुरू होगा। इसके लिए Bihar कृषि विश्वविद्यालय ने बायो डिकम्पोज का ऑर्डर दे दिया है। खेतों में प्रत्यक्षण सफल हुआ तो फिर किसानों को पराली प्रबंधन की इस नई योजना की जानकारी दी जाएगी। प्रयोग के अनुसार पंद्रह दिन में ही पराली गलकर खाद बन जाती है। खाद बनने के बाद खेतों में बुआई की लागत भी कम हो जाएगी, क्योंकि खाद कम डालना पड़ेगा। Bihar में यह प्रयोग सफल हुआ तो फिर बीस रुपए के कैप्सूल से ही पराली प्रबंधन की समस्या दूर हो जाएगी। जहां पंद्रह दिन में इस प्रयोग के बाद किसानों को ना तो पराली जलाने की समस्या होगी और न ही काट कर खलिहान में ले जाने का खर्चा। साथ ही इस प्रयोग से सिंचाई के लिए भी पानी की आधी बचत होगी। यूरिया का छिड़काव भी कम करना होगा। दिल्ली प्रदेश के खेतों में यह योजना सफल हुई तो Bihar सरकार ने कृषि विभाग के अधिकारियों को इसकी योजना बनाने का निर्देश दिया है। जब भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था यानी कि पूसा इंस्टीट्यूट ने अनुसंधान किया है। बायो डिकम्पोजर की ईजाद वहीं पर हुई है। इसके बाद दिल्ली सरकार ने अपने सभी किसानों को इसका मुफ्त में वितरण किया और धान की खेती वाले 2000 एकड़ में वैज्ञानिक देखरेख में इसका छिड़काव भी कराया। सफलता मिली तो Bihar सरकार भी इस प्रयोग की ओर कदम बढ़ाने लगी है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar में त्योहारों का सीजन चल रहा है। दुर्गा पूजा का महोत्सव खत्म होने के बाद अब दीपावली और छठ पर्व नजदीक हैं। जब Bihar में दोनों पर्व को लेकर तैयारियां तेज हो गई है। इसी बीच पुलिस मुख्यालय ने नए आदेश के तहत सभी पुलिसकर्मियों को एक से बारह नवंबर तक का अवकाश यानी कि छुट्टी देने पर रोक लगा दी है। जहां सभी जिलों को ये आदेश जारी कर दिया गया है। दीपावली, काली पूजा और छठ महापर्व सिर पर आ चुका है। इस अवसर पर विधि व्यवस्था और सांप्रदायिक सद्भाव बनाए रखने की जिम्मेदारी पुलिस प्रशासन की ऊपर होगी। जहां शांतिपूर्ण तरीके से सभी त्योहारों को मनाया जाए, इसके लिए पुलिस विभाग ने भी अपनी तैयारियां तेज कर दी है। जहां पुलिस मुख्यालय ने यह निर्णय लिया है कि एक नवंबर से बारह नवंबर तक किसी भी पुलिसकर्मियों को छुट्टी नहीं दी जाएगी। ये आदेश अधिकारियों और जवानों के सभी प्रकार की छुट्टियों पर रोक को लेकर है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar में चैंपियन तैराक बेबी कुमारी ने सीनियर राष्ट्रीय तैराकी प्रतियोगिता में सिल्वर मेडल जीतकर Bihar का नाम रोशन किया है। 26 से 29 अक्टूबर को कर्नाटक के बेंगलोर शहर में चौहत्तरवीं सीनियर नेशनल एक्वाटिका चैंपियनशिप आयोजित हुई थी। इसमें बेबी ने शानदार प्रदर्शन करते हुए दूसरा स्थान हासिल किया है। जहां उसने वाटर पोलो स्पर्धा में ये जीत दर्ज करके जिले और Bihar को गौरवान्वित किया है। जहां बेगूसराय के पर्रा पंचायत के सरोजा गांव निवासी फौरादर सहनी की झोपड़ी से निकली तैराक बेबी कुमारी आज राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तरनताल में धूम मचा रही है। जहां इस मुकाम तक पहुंचने में उसे काफी संघर्ष करना पड़ा, पर उसने गांव के कुर्णमा नहर से स्विमिंग की शुरुआत की तो फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। जहां सब जूनियर और जूनियर स्पर्धाओं में वर्षों तक वे Bihar की चैंपियन बनी रही। दोस्तों, आज का न्यूज़ बस ये था। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय Bihar.